हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे ब्लाउज का बैकनेक डिज़ाइन। बहुत ही फैंसी और बिल्कुल नया डिज़ाइन है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सिल्क साड़ी के ऊपर इस डिज़ाइन को मैं बना रही हूँ। बॉर्डर को आपको कट करके निकाल लेना है और यहाँ पे देखिए बैक पार्ट की कटिंग आपको अपने साइज के हिसाब से कर लेना है। डीप नेक से आधा इंच शोल्डर आपको बढ़ा के लेना है, आपका जो भी साइज है। तो यहाँ पे मैं छह इंच शोल्डर ली हूँ क्योंकि चौंतीस साइज चेस्ट का ब्लाउज है। और छह इंच आर्म होल भी ले लेंगे। ब्लाउज का टोटल लंबाई एक इंच प्लस करके लेना है। सीने का चौथाई भाग साढ़े आठ इंच और दो इंच मार्जिन ले लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, गले की चौड़ाई ना ऊपर से हम तीन इंच ले रहे हैं और नीचे से भी आपको तीन इंच चौड़ाई ले लेना है, पूरा नीचे तक लेना है आपको चौड़ाई। और एकदम सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे यहाँ से। देखिए फ्रेंड्स, एकदम सिंपल तरीके से इस डिजाइन को मैं बताने वाली हूँ और बहुत ही फैंसी लुक देगा डिजाइन। देखिए अब आपको साढ़े तीन इंच पे या फिर चार इंच पे आपको मार्क कर लेना है। ज़्यादा लंबा ब्लाउज है तो चार इंच पे मार्क करना है, नॉर्मल लंबाई है तो साढ़े तीन पे मार्क करना है। अब आपका बॉर्डर का चौड़ाई जो भी हो उसको डबल फोल्ड कर लेना है और नीचे से उतना पर मार्किंग कर लेना है। तो देखिए बॉर्डर पाँच इंच था, इसके वजह से ढाई इंच पे हमारा निशान आया है नीचे वाला। अब आपको क्या करना है ना, बीच का जो एरिया बच रहा है उसका हाफ कर लेना है यहाँ से। और उसको हाफ करने के बाद से चौड़ाई यहाँ पे हम साढ़े तीन लिए हैं। आप थोड़ा सा चौड़ा गला पहनते हैं तो फिर आप चार इंच चौड़ाई लीजिएगा। डेढ़ इंच पे यहाँ पे मार्क कर लेंगे और डेढ़ इंच पे नीचे के साइड मार्क कर लेंगे। और उस डेढ़ इंच को छोड़ते हुए आपको ऊपर के साइड भी बोट नेक का शेप देना है, देखिए इस तरह से। और नीचे के साइड भी हम हल्का सा राउंड देते हुए और जो सेंटर पॉइंट है ना उसको टच करते हुए इसमें सेफ दे देंगे। तो बहुत ही सिंपल तरीके से इसका सेफ आप दे सकते हैं। अगर आप बिगनर्स हैं तो फिर पेपर पर पहले गले की कटिंग करें। तो देखिए इस तरह से नीचे की साइड तिरछे में मिला लेंगे। अब यहाँ पे मैं इसको कट करके निकाल दे रही हूँ जो भी मार्किंग है। और एक चीज़ है, अगर आपका कपड़ा टाइट कपड़ा हो तो बिना पेपर पेस्टिंग का भी आप ये डिजाइन बना सकते हैं। इसको कट करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए दोनों साइड का हमारा कट हो गया है। बीच का जो कपड़ा निकला उसको आपको अच्छे से रख लेना है। और अब हम मेन कपड़े के ऊपर अस्तर वाले पार्ट को देखिए मिला के रखेंगे। Arm hole side arm hole चीज होना चाहिए, दोनों साइड को आपको अच्छे से मिला के रखना है। और यहाँ पे आधा इंच के दूरी पर मार्जिन छोड़ते हुए कपड़े को कट कर लेना है। अब इसको हम खोलेंगे और मेन कपड़े के उल्टे साइड अस्तर वाले पार्ट को आपको मिला के रखना है। यहाँ पे देखिए, अगर आप पलटना चाहते हैं गले को तो आप सीधे साइड से सिल करके अस्तर को पलट सकते हैं, जिस तरह से आपको सुविधा लगे। अब यहाँ से ना अस्तर की ऑल राउंड स्टिचिंग करेंगे, यानी अस्तर के पूरे किनारे पर सिलाई लगा करके आपको उसको मेन कपड़े के साथ सेट कर लेना है। और ये चीज आपको दोनों साइड स्टिच कर लेना है, दोनों साइड का जो है ना अस्तर उसको मेन कपड़े के साथ सेट कर लेना है।
यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मेन कपड़े के साथ सेट करने के बाद से ना अस्तर के बाद जो भी आपका एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको आपको कट करके निकाल लेना है। यहाँ पे देखिए दूसरे साइड भी हम लास्ट तक सिलाई लगा लिए हैं और दोनों पार्ट को आपको आमने सामने रख के चेक कर लेना है। और इसमें से जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है ना मेन कपड़ा, उसको हम कट करके क्लीन कर लेंगे दोनों साइड का। यहाँ पे अब दोनों साइड का कपड़ा क्लीन करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए देखिए सेम इस तरह से उसको भी रेडी कर लेंगे। तो देखिए इसको रेडी करने के बाद से ना आपको पाँच इंच चौड़ाई पेपर पेस्टिंग में कॉटन का कपड़ा चिपका लेना है। और इस तरह से चिपकाने के बाद से फ्रेंड्स देखिए नीचे के साइड दोनों का सीधा साइड होना चाहिए, पेपर पेस्टिंग नीचे के साइड रहेगा और पेपर पेस्टिंग का जो कपड़ा वाला भाग है उसके ऊपर हम गले को रख के स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से बहुत ही simple तरीके से आप पेपर पेस्टिंग भी यूज कर सकते हैं। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं है तो नॉर्मल जैसे गला को हम सिल के पलट देते हैं उस तरह से भी आप इसे बना सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे simple एक चाप कपड़ा मार्जिन में दबाते हुए इसको स्टिच कर लेंगे और इसी तरह से आपको दूसरे साइड का भी स्टिच कर लेना है। अब यहाँ से देखिए सिलाई के बाद एक चाप कपड़ा छोड़ते हुए बाकी को आपको कट करके यहाँ से निकाल लेना है। देखिए इस तरह से। अब यहाँ पर आपको पूरे राउंड में छोटा छोटा कट लगा देना है। यहाँ पे उल्टे साइड आ जाए, सॉरी सीधे साइड आ जाएँगे और जो हमारा पेपर पेस्टिंग वाला पार्ट है ना, एक इंच छोड़ते हुए बाकी को आपको इस तरह से कट कर लेना है। यहाँ पे कट करने के बाद से जहां जहां कोना है वहां वहां आपको कट लगा देना है। देखिए इस तरह से, और पूरे राउंड में भी कट लगा देना है। कट लगाने से ना जो हमारा गला है ना बहुत ही फिनिशिंग के साथ अंदर के साइड फोल्ड हो जाता है। और अब जो पेपर पेस्टिंग का किनारा है, जहां से आप कपड़े को कट किए हो, पेपर पेस्टिंग को कट किए हो, उस साइड को आपको फोल्ड करके सिलाई लगा लेना है। और जहां जहां कोना है वहां पर आपको आधा आधा इंच कट मार देना है और उसके बाद से इसको फोल्ड कर लेना, क्योंकि ये तो अंदर के साइड ही रहेगा। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स सेम इसी तरह से आपको दूसरे साइड का भी पेपर पेस्टिंग यूज करना है और दूसरे साइड का गला बना लेना है। यहाँ से मैं गले को पलट रही हूँ। जहाँ भी कोना आए वहां पे आपको किसी भी नुकीले चीज से कोने को अच्छे से बाहर की साइड कर लेना है, ताकि जो गला का शेप है ना बहुत ही अच्छे से उभर के आए। अब देखिए दोनों साइड का जो कॉर्नर है ना उसको मैं बाहर के साइड कर ले रही हूँ और इसी तरह से ना दूसरे साइड का रेडी कर लेंगे। अब दोनों साइड का देखिए इसमें भी हम सिलाई लगा लिए हैं और दोनों साइड का गला रेडी करने के बाद से आप इसके ऊपर प्रेस लगा करके अच्छे से फिक्स कर लें। अगर प्रेस नहीं लगा रहे हैं तो फिर गले पर सिलाई लगा करके उसको सेट कर लें। अब यहाँ से एक इंच एक सूता चौड़ाई में उरेबी कपड़ा लेंगे, यानी उरेबी पट्टी लेंगे, जिससे हम पाइपिंग बनाते हैं। तो कभी भी नॉर्मल पाइपिंग के लिए भी हम उरेबी कपड़ा ही लेते हैं, तो इसलिए आपको कपड़ा उरेबी में लेना है, यानी तिरछे में लेना है पट्टी को। एक साइड से पट्टी को एक चाप फोल्ड करते हुए कॉर्नर से पहले उसको स्टिच कर लेंगे। और इसे देखिए लास्ट तक स्टिच करने के बाद से ना मैं आपको बता रही हूँ किस तरह से आपको इसके ऊपर पाइपिंग बनाना है। देखिए दोनों का सीधा साइड मिला के आपको स्टिच करना है। देखिए नीचे की साइड सीधा साइड है और पट्टी का सीधा साइड, दोनों को एकदम आपस में आपको सेट करके, और सिलाई कभी भी ना आपको उल्टे साइड से लगानी है। जो हमारा मेन गला है ना उसमें से आप पेपर पेस्टिंग यूज किए तो काफी मोटा है उसका कॉर्नर, तो उसमें से आपको एक पॉइंट पकड़ना है और जो पट्टी है उसको एक सूता बाहर के साइड करके स्टिच करना है। देखिए कैसे मैं कर रही हूँ, इसी तरह से आपको भी करना है। अगर आप ऊपर वाले गले में से ज्यादा कपड़ा पकड़ लेते हैं सिलाई में तो पाइपिंग बहुत मोटी हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पे हम पट्टी को स्टिच कर लिए हैं और अब हम देखिए इसको सीधा कर लिए हैं और सीधे साइड आकर के ना अब गले में पाइपिंग में गोलाई देंगे। देखिए इस तरह से यहाँ पे कॉर्नर पे दोनों साइड से कपड़े को फोल्ड करके ना बहुत ही फिनिशिंग के साथ इस तरह से अगर आप पाइपिंग बनाते हो तो कोने पर बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से कॉर्नर पर मैं फोल्ड करके अच्छे से सेट कर रही हूँ। सेम इसी तरह से आपको भी करना है। अब पूरे गले में ना हम पाइपिंग में सेफ दे देंगे और पाइपिंग के बिल्कुल पास में आपको सिलाई लगानी है, ज़्यादा गैपिंग नहीं होनी चाहिए बीच में। तो देखिए लास्ट तक हम पाइपिंग बना लिए हैं और आप देख सकते हैं कि कॉर्नर पर भी बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा पाइपिंग बना है। अब दूसरे साइड भी आपको सेम आइडिया से पाइपिंग बना लेना है। दोनों साइड पाइपिंग बनाने के बाद से जो हम बॉर्डर कट करके रखे हैं उसको लेंगे और यहाँ से जो हम कटिंग किए हैं ना नीचे के साइड से बिल्कुल बराबर मिला के रखेंगे और साइड से आपको बढ़ा लेना है। देखिए दोनों साइड से आपको आधा आधा इंच बढ़ा लेना है कपड़े को और इस तरह से एकदम सीधे में कट कर लेना है। अब यहाँ पे देखिए सेम इसके बराबर ना कॉटन की पट्टी लेंगे, यानी चारकोर इसके बराबर आपको कॉटन का पीस लेना है और इसको सील करके पलट देना है ताकि जो ऊपर का गला के साइड आए ना अच्छे से फिनिशिंग हो जाए। आप चाहें तो वहां पे पाइपिंग भी लगा सकते हैं।
तो देखिए पट्टी हमारी रेडी हो गई है और अब हम दोनों साइड से गले को मिला के रखेंगे। तो आप देख सकते हैं नीचे से आपको बराबर करके रखना है। देखिए बॉर्डर को एकदम नीचे से बराबर करके रखेंगे। आप पीछे की साइड ज़्यादा डीप गला पहनना पसंद करते हैं तो फिर जो बॉर्डर है उसको थोड़ा सा पतला में आप लीजिएगा, उसको फोल्ड कर लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, दूसरे साइड भी ना दूरी आपको अच्छे से सेट करना है, जितना आपका जो गला का कटिंग निकला है ना उससे आधा इंच की दूरी पर आपको इसे सेट करना है। अब देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड सिलाई लगाने के बाद से ना इसको हम सेट कर लिए हैं और बैक में टक्स लगा देंगे। जैसे हम नॉर्मल ब्लाउज में लगाते हैं ना उसी तरह से बैक में आपको टक्स लगा लेना है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, टक्स लगाने के बाद से दोनों साइड आपको लगाना है टक्स सेम जगह पे। और अब इसमें हम कमर पट्टी ज्वाइंट करेंगे। तो आप डायरेक्ट इसके ऊपर नीचे के साइड पाइपिंग भी बना सकते हैं, लेकिन मैं पहले कमर पट्टी ज्वाइंट कर रही हूँ, उसके बाद से पाइपिंग बनाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए कॉटन की पट्टी है, सीधे साइड से सील करके इसको हम उल्टे साइड फोल्ड करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इस पट्टी को सिल के ना हम अंदर की साइड पलट लिए हैं और पलटने के बाद से आपको करना क्या, इसमें पाइपिंग बनाने के लिए आपको पट्टी लेनी है, सीधी या उरेबी कोई भी पट्टी ले सकते हैं नीचे के साइड। यहाँ पे देखिए, और जैसे गले के ऊपर स्टिच किए थे ना सेम उसी प्रोसेस के साथ हम नीचे के साइड भी पाइपिंग बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए उसी तरह से पाइपिंग में गोलाई दे देंगे लास्ट तक और पाइपिंग कमर पर भी, नीचे कमर पट्टी पर भी पाइपिंग हमारा रेडी हो चुका है। और अब इसमें हम बटन अटैच करेंगे। तो उसके लिए आप यहाँ पे रेडीमेड बटन भी अपने कलर कॉम्बिनेशन के हिसाब से सेट कर सकते हैं या फिर कपड़े का भी बटन बना सकते हैं। तो यहाँ पे डेढ़ इंच लंबाई चौड़ाई में चार कोर कपड़ा लेंगे, चारों तरफ से कपड़े को बीच में फोल्ड करेंगे। और यहाँ पे मैं ब्लाउज से थोड़ा सा बड़ा वाला बटन आता है उसको ली हूँ, आप अपने पसंद के हिसाब से बटन की लंबाई चौड़ाई लीजिएगा। यहाँ पे देखिए चारों तरफ से आपको बस सुई धागे से बीच में कपड़े को खींचना है और बहुत ही इजी तरीके से आप अपने घर पर ही सौ बटन तैयार कर सकते हैं अपने चॉइस के हिसाब से, अपने कलर के हिसाब से। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, बटन को अच्छे से सेट करना है, चारों तरफ से खींचते हुए यहाँ पर हम बटन को रेडी कर लेंगे। कहीं भी कॉर्नर नहीं दिखना चाहिए बटन के किनारे पर। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स किस तरह से मैं थोड़ा सा भी कॉर्नर दिख रहा है तो वहां से मैं कपड़े को सुई धागे से खींच रही हूँ ताकि बटन में एकदम गोलाई का शेप आ जाए।
और यहाँ पर आपको धागे को चार तह लेना है। बटन हमारा बन के रेडी हो चुका है। सेम आइडिया से तीन बटन बनाएँगे। और देखिए बिल्कुल सेंटर में यानी आपको बीचों बीच का मार्किंग कर लेना है। और बिल्कुल सेंटर में लाइन से तीन बटन हम टक कर लेंगे बीच में एक एक इंच के दूरी पर। बटन को आपको चारों तरफ़ से अच्छे से सेट करना है। देखिए किस तरह से मैं कर रही हूँ ताकि पहनने के बाद से ना निकले ना। तो इस तरह से आपको बटन को अच्छे से सेट कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तीनों बटन को टक कर लेंगे। बटन टक करने के बाद से यहाँ पे मैं लटकन बना रही हूँ। तो यहाँ पे साढ़े तीन इंच लंबाई चौड़ाई में कपड़ा लेंगे, ट्रायंगल में फोल्ड करके उसको कट कर लेंगे। और यहाँ से देखिए मेन कपड़े के सीधे साइड में रख करके इसको अच्छे से स्टिच कर रही हूँ, बस नीचे की साइड। स्टिच करने के बाद से एक्स्ट्रा कपड़े को आपको कट कर लेना है और इसको पलट लेना है नीचे की साइड छोटा छोटा कट लगाने के बाद से। और पलटने के बाद से देखिए चारों तरफ़ सिलाई लगा करके अस्तर और मेन कपड़ा पहले सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद से यहाँ पे मैं ढाई इंच चौड़ाई में सीधी पट्टी ले रही हूँ जो बॉर्डर बचा हुआ है उसका। और यहाँ पे इसको डबल फोल्ड करके स्टिच करेंगे और स्टिच करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए इसमें छोटा छोटा प्लेट बनाएँगे। तो जैसे नॉर्मल प्लेट बनती है उसी तरह से इसमें एकदम बराबर बराबर पे प्लेटें डाल लेंगे। प्लेट डालने के बाद से फ्रेंड्स देखिए अब जो हम रेडी करके रखे हैं ना ऊपर वाला पार्ट उसको लेंगे और उसके अंदर के साइड ये जो चुन्नट का मार्जिन है उसको अंदर के साइड करते हुए एकदम राउंड देते हुए स्टिच कर लेंगे। अब देखिए पट्टी में जो एक्स्ट्रा पार्ट है ना उसको आपको यहाँ से कट कर लेना है। देखिए दोनों साइड से बराबर कर लेंगे। और यहाँ पे मैं रेडीमेड डोरी यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो कपड़े का डोरी बना के लगा सकते हैं, कपड़ा का डोरी और अच्छा रहेगा, लेकिन यहाँ पे काफ़ी टाइट कपड़ा है, इसकी वजह से मैं कपड़े का डोरी नहीं बना पाई। अब यहाँ पे देखिए सिलने के बाद से हमारा लटकन रेडी हो चुका है हमारे ब्लाउज के बॉर्डर के मैचिंग के हिसाब से। तो कॉर्नर पर इसको अच्छे से टक करेंगे और फ्रेंड्स देखिए लटकन टक करने के बाद से हमारा डिज़ाइन कंप्लीट होता है। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ समझाने का तरीका पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें। फाइनल लुक आप देख सकते हैं, बहुत ही फैंसी आया है। अगर आप कलरफुल ब्लाउज पर इस डिज़ाइन को बना रहे हैं तो और अच्छा लुक देगा।